हेलो फ्रेंड, नमस्कार। कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ आप और आपका परिवार स्वस्थ होगा। मैं हूं आपका साथी गौरव और आप देख रहे हैं Click Study. साथियों, गवर्नमेंट भर्ती के फॉर्म Reopen हो रहे हैं, जिसमें पटवारी, कृषि पर्यवेक्षक, वनपाल जो Forester, Forest Guard और काफ़ी फॉर्म हैं जो जुलाई के प्रथम सप्ताह में यानी फर्स्ट वीक में जुलाई के रिओपन हो रहे हैं, यानी रिओपन होके आवेदन कर पाएंगे। तो पूरी डिटेल से जानकारी के लिए वीडियो को आखिरी तक देखें। साथ ही यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो चलिए आपको बिना कोई देरी के लिए चलता हूं कि कौन-कौन सी भर्ती की क्या-क्या स्थिति है और कितने आवेदन हो चुके हैं और अब रिओपन हो रहे हैं, वो कौन-कौन सी भर्ती के फॉर्म रिओपन हो रहे हैं, ये सारी डिटेल्स आपको इसी में बताने जा रहा हूँ। पटवारी, कृषि पर्यवेक्षक और वनपाल के जुलाई के प्रथम सप्ताह में रिओपन होंगे आवेदन। ये राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने तैयारी शुरू की, यानी ये जो भर्तियां हैं वो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की हैं। जेईएन सिविल भर्ती परीक्षा तिथि भी घोषित होने वाली है, यानी राजस्थान में जो कर्मचारी चयन बोर्ड है उसकी जो भर्तियां अटकी हुई हैं उनके फॉर्म रिओपन हो रहे हैं। साथ ही उन्होंने यहाँ पर स्थिति भी क्लियर की है कि क्या कुछ स्थिति यहाँ पर चल रही है। पटवारी भर्ती है उसके 4421 पद थे, जिसमें साढ़े तेरह लाख लोगों ने आवेदन किया है, लेकिन अब इसको बढ़ा करके 5000 पद कर रहे हैं। 4421 पद थे, इसको बढ़ा करके 5000 पद कर रहे हैं ताकि आवेदन जो बढ़ेंगे उसके हिसाब से पद भी बढ़ जाएं। दूसरी है फॉरेस्ट Forest Guard की, इसके 1124 पद थे और 18 लाख आवेदन आ चुके हैं, जिसमें से 1041 Forest Guard के और फॉरेस्ट के 87 पद थे। अब ये रिओपन होंगे और इसमें लगभग 20 लाख फॉर्म होने के अन जो री एडवर्टाइज होगी उसमें ये अंदाज लगाया जा रहा है कि लगभग 20 लाख आवेदन आ सकते हैं। अगली जो भर्ती है वो कृषि पर्यवेक्षक की भर्ती है। 882 पदों पर 1.50 लाख छात्रों ने ही फॉर्म किया है। अब ये जो पद हैं उनको 2000 तक ले जाया जा सकता है। जेईएन सिविल भर्ती है, इसमें 553 पद थे, जिसमें केवल अट्ठारह अट्ठावन हजार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। पिछले साल 6 दिसंबर को हुई थी, लेकिन आउट होने के कारण अब 12 जून को होनी है। इसे परीक्षा को लेकर अभी क्या होगा इसकी कोई स्थिति साफ नहीं है। बोर्ड लंबित, साथ ही इन्होंने क्या कहा है चेयरमैन ने, बोर्ड लंबित भर्तियों के लिए आवेदन की प्रक्रिया जुलाई के प्रथम सप्ताह में रिओपन करना होगा, यानी रिओपन जो भर्तियां हैं उनको रिओपन कर देगा ताकि जो छात्र रह गए थे वो फॉर्म भर सकें। साथ ही जो लंबित जो भर्तियां हैं उनको बहुत जल्द पूरा करेगा ताकि जो सीईटी राजस्थान में भी शुरू हो रहा है, common entrance test group C और डी के लिए एक टेस्ट होगा, उसके अप्लाई करने के बाद आपका डायरेक्ट सिलेक्शन होगा, जिस प्रकार से रिट में होता है उसका गठन होगा। इससे पहले इन सभी में नियुक्तियां दे दी जाएं, ऐसा हरिप्रसाद शर्मा जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष हैं, उन्होंने यहाँ पर कहा है। यानी इन सभी भर्तियों के फॉर्म Reopen होने वाले हैं और इनके जो ये भर्तियां हैं इनके एग्जाम भी बहुत जल्द करवा रहे हैं। यह प्रदेश के हजारों बेरोजगारी के लिए राहत भरी खबर है, क्योंकि ये काफ़ी लंबे समय से पेंडिंग चल रही थी। अब इनको जो रिओपेन करके इनकी पूरी अंतिम चरण तक इन प्रक्रिया को ले जाने का काम करेंगे। जैसे पटवारी है, कृषि पर्यवेक्षक है, वनपाल और वन रक्षक है। तो यही सूचना की भर्तियां की जो अटकी हुई हैं इनको अंतिम चरण में अब बहुत जल्द ले जाया जा रहा है। इनके फॉर्म Reopen हो रहे हैं। जो फॉर्म भर चुके थे उनको भरने की शायद ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन जो रह नहीं भर पाए थे वो इस बार रिओपेन होने पर फॉर्म भर पाएंगे। तो यही सूचना आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से पहुंचाने की कोशिश की है। आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर लाइक और कमेंट्स करना, चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करना, वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करना। अपनी वीडियो यहाँ तक देखा आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द मिलेंगे कुछ नया लेकर।